हेलो मेरे प्यारे दोस्त, तो आप सभी कैसे हैं? बहुत अच्छे होंगे। और सबसे पहले बता दीजिए कि आपका जो प्रैक्टिस चल रही है, आपका जो प्रैक्टिस चल रही है बीएसएससी एग्जाम को लेकर के, वो कैसी प्रैक्टिस चल रही है? अगर जो प्रैक्टिस चल रही है तो सब कुछ बढ़िया ही चल रहा होगा। और तो आइए, आज का जो है पंद्रहवा क्लास हम लोग जो रीजनिंग का प्रैक्टिस सेट कर रहे हैं डेली पचास क्वेश्चन का, उसका आज पचासवां क्वेश्चन है। तो पचासवां क्वेश्चन को हम लोग देखिए सोल्व करते हैं। अगर जो आप इसको सबसे पहले आप लोग सोल्व कर दीजिए, उसके बाद मैं कुछ बातें कर लेता हूं आपसे। इसका आंसर कमेंट बॉक्स में डाल दीजिए। देखिए, सबसे पहले बात यह है कि आपका प्रैक्टिस जो है निरंतर बने रहना चाहिए, क्योंकि अगर जो आपकी प्रैक्टिस नहीं चल रही है तो भाई थोड़ी सी समस्या है। तो प्रैक्टिस आप लगातार करते रहें, क्योंकि एग्जाम के लिए प्रैक्टिस सबसे बड़ी चीज होती है। तो हौसला और जुनून से भी पढ़िए। और देखिए सबसे पहले क्या कह रहा है, एक लड़का उत्तर पूरब की ओर तीन किलोमीटर चलता है। कहता है उत्तर पूरब, सबसे पहले मैं डायरेक्शन डाल देता हूं और कहता है उत्तर पूरब, तो ये उत्तर होता है और यह क्या चीज पूरब, और ये जो हमारा होता है दक्षिण, और ये जो होता है क्या चीज पश्चिम, क्या चीज पश्चिम। तो सबसे पहले बोला है उत्तर पूरब, तो उत्तर और पूरब हिया क्या कितना चलता है वो, तो वह वह एक लड़का उत्तर पूरब की ओर और चलता है, फिर चार किलोमीटर, तीन किलोमीटर बोला है उत्तर पूरब की ओर। लीजिए मैं तीन किलोमीटर जो हूँ उत्तर पूरब की ओर इसको तीन किलोमीटर चला दिया हूँ। कितना किलोमीटर? तीन किलोमीटर। उसके बाद बोलता है फिर चार किलोमीटर दक्षिण पूरब की ओर चलता है। तो दक्षिण पूरब क्या है, इधर पूरब इधर दक्षिण, तो चार किलोमीटर फिर का कितना, चार किलोमीटर दक्षिण पूरब की ओर चलता है। तो शुरुआती स्थान से वह कितना दूरी पर है, शुरुआती स्थान अगर जो टोटल डिस्टेंस पूछ दे तो टोटल को हम लोग जोड़ेंगे, लेकिन सोझे बोल दे कि प्रारंभ बिंदु से जहां से शुरुआत किया है वहां से अभी कितना दूरी पर है, तो डायरेक्ट शॉर्टेस्ट डिस्टेंस निकालते हैं, यानी न्यूनतम दूरी, न्यूनतम दूरी यानी इसको इसको निकालते हैं हम लोग, क्या चीज शॉर्टेस्ट डिस्टेंस यानी इसको निकालते हैं। तो ये आपका क्या हो जाएगा, आप जानते हैं कि लंब बरा, कर्ण बराबर क्या होता है, ल, कर्ण बराबर क्या होता है, कर्ण बराबर क्या होता है, अंडर रूट, अंडर रूट लंब का स्क्वायर प्लस आधार का स्क्वायर, लंब का स्क्वायर प्लस आधार का स्क्वायर, और उससे निकाल लीजिएगा आराम से बन जाएगा। और तो ट्रिपलेट अगर जो मैथ बहुत सारे आप बनाए होंगे तो ट्रिपलेट जानबे करते होंगे, कि ट्रिपलेट तीन चार पाँच, तीन चार पाँच, बारह पाँच तेरह, छः आठ और दस। तो इसी प्रकार से ट्रिपलेट भी आपको कुछ याद करनी होगी। तो तीन चार आपको देखिए यह तीन और चार दिया हुआ है तो ऑटोमेटिक यहाँ क्या चीज हो जाएगा, पाँच हो जाएगा। और नहीं अगर जो आप इससे संतुष्ट हैं, आप इसको नहीं जानते हैं निकालने के लिए, तो आप कर्ण बराबर निकाल सकते हैं, यानी कर्ण, कर्ण बराबर निकाल सकते हैं अंडर रूट लंब का स्क्वायर प्लस आधार का स्क्वायर, इसे भी निकालिएगा तो पाँच ही आएंगे, कोई दिक्कत। नेक्स्ट, नेक्स्ट क्वेश्चन, एक क्वेश्चन बनाइए, एक क्वेश्चन बहुत ही बढ़िया क्वेश्चन है और दो क्वेश्चन के बाद मैं इसको बताऊंगा। सबसे पहले अगर जो आप जानते होंगे कि आप खिलाड़ी कुमार हैं तो इसको पहले आप बना लीजिए और इसके बाद कमेंट बॉक्स में डाल दीजिए और उसके बाद मैं आगे इसका प्रश्न जरूर करवाऊंगा एक प्रश्न के बाद। देखिए ये क्या चीज है, ये क्या कहता है, 112, 114। सबसे पहले हम लोग पढ़ेंगे कि निम्नलिखित उस श्रेणी का केवल एक पद गलत है, यानी ये दो जो श्रृंखला दी गई है उसमें से एक पद गलत है और एक पद कौन गलत है हमको उसी को चूज करना है। तो यहाँ देखिए बारह दो चौदह, चौदह में यह छह जोड़ा है, फिर उसके बाद कितना चार ऐड किया है, कितना चार ऐड किया है, फिर कितना इधर कितना आठ जोड़ा है, इसके बाद दस जोड़ा है, इसके बाद बारह जोड़ा है। तो इसमें कौन सा पद जो है गलत दिया हुआ है? तो ऐसा हो सकता है कि यहाँ अगर जो चौदह, यहाँ हम आठ अगर जो चार जोड़ते तो दो चार हो जाता, तो यहाँ एक सौ अट्ठारह हो जाता, तो यहाँ छः हो जाता, अठारह छः चौबीस, तो दो चार आठ छः श्रृंखला में एक सजा जाती। तो इसका मतलब एक सौ बीस जो लिखा हुआ है वो बिल्कुल गलत है, एक सौ बीस के स्थान पर एक सौ अट्ठारह होना चाहिए। तो सीरियल नंबर से सज जाएगा दो चार छः आठ दस और बारह, यानी कि इसी प्रकार से वह सही श्रृंखला में जुटते दो दो बढ़ते हुए आगे चला जाएगा। कोई दिक्कत? नेक्स्ट, वो भी क्वेश्चन ध्यान में है, उसको भी जरूर बताते हैं, अभी ही बताएंगे इस, इस क्वेश्चन के बाद। अब देखिए ये कोई बड़गर प्रश्न तो है नहीं, इसमें क्या बोला है, डिक्शनरी, डिक्शनरी को ए लिख दिया है तो ऑर्डिनरी को क्या लिखेगा, तो ऑर्डिनरी को कुछ नहीं करना है, O R D I N A R Y, ordinary. Ordinary को क्या लिखेगा, तो देखिए ओ, ओ के लिए कौन सा लाया है, तो इधर दो दो चार एक पाँच एक छठा नंबर पर दो दो चार और दो छः, छठा नंबर पर क्या चीज़ है, पाँच। तो ओ के लिए जरूर पाँच लिखा होगा, ओ के लिए क्या चीज़ लिखा होगा, पाँच लिखा होगा। तो इसी प्रकार से आर के लिए क्या चीज़ लिखा होगा, आर के लिए, तो आर के लिए देखिए आठ लिखा होगा, आर के लिए क्या चीज़ लिखा होगा, आठ। यह देखिए सात लिखा है, छः लिखा है, नौ लिखा है, और ज़्यादा हम लोग कोशिश नहीं करेंगे, बाई ऑप्शन हम लोग चेक करेंगे कौन मिल रहा है नहीं मिल रहा है, ज़्यादा टाइम वेस्ट नहीं करना है क्योंकि टोटल जो है डेढ़ सौ सवाल आपको आने वाली है। तो डेढ़ सौ सवाल में पचास जो होंगे रीजनिंग होंगे, इसीलिए मैं सबसे पहले रीजनिंग की प्रैक्टिस स्टार्ट कर दिया हूं।
जीके का भी प्रैक्टिस चल ही रहा है, और तो आपको इस बात पर ध्यान देनी होगी कि कैसे बनेगा। 50 क्वेश्चन है तो सबसे पहले टाइम तो 2 घंटा में 150 क्वेश्चन सोल्व करनी होगी, तो आपको समझ ही रहे हैं कि टाइम बच, बचाना है किस प्रकार से। तो एक क्वेश्चन अब देख लीजिए, एक रेलगाड़ी 3 मिनट विलंब से चल रही है, एक रेलगाड़ी जो है ना 3 मिनट लेट से चल रही है और आगे प्रत्येक मिनट 3 सेकंड विलंब हो जा रही है। कह रहा है कि ये वो रेलगाड़ी है वो ऑटोमेटिक है कि पहले से ही, पहले से वह, पहले से वह क्या चीज, पहले से हुआ है जो तीन, तीन मिनट लेट चल रहा है। 3 मिनट कितना चल रहा है, लेट चल रहा है, यानी 3 मिनट लेट चल रहा है। और आगे जब वह चलता है ना तो प्रत्येक जितना मिनट वह आगे चल, चलता है उतना में ना, उतना प्रत्येक मिनट में वह 3 सेकेंड और विलंब होते हुए चला जाता है। तो बताइए कि यह ट्रेन कितने मिनटों के बाद पूरा 1 घंटा विलंब हो जाएगा, कितना मिनट चलेगा तो वह 1 घंटा जो है टोटल विलंब हो जाएगी। 1 घंटा कितना मिनट चलेगा, एक बार फिर से समझ लीजिए। एक ट्रेन जा रही है, पहले से वह ना किसी जगह पहुंचने तक पहले से वह 3 मिनट लेट हो चुकी है, और 3 मिनट लेट के बाद जब वह आगे चलेगी ना तो प्रत्येक मिनट ना प्रत्येक मिनट वह 3 सेकंड लेट होते चले जाएगी। प्रत्येक मिनट कितना सेकंड, 3 सेकंड लेट होते चली जाएगी। उसके बाद बोल रहा है प्रत्येक मिनट जब वह 3 सेकंड लेट होगा तो आगे बोल रहा है कि 1 घंटा लेट वह कितना मिनट के बाद होगा, 1 घंटा टोटल लेट करना है। तो, तो सबसे पहले हम लोग 1 घंटा लेट ना करेंगे तो यानी 1 घंटा, ये तो पहले से 1 घंटा लेट करना है तो ये तो पहले से 3 मिनट लेट है, तो यानी हमको संतावन मिनट, संतावन मिनट में करना है। और संतावन मिनट में कितना सेकेंड होता है तो संता, 1 घंटा लेट करना है तो 1 घंटा में जानते हैं कि 1 घंटा में 60 मिनट होता है और 3 मिनट यह पहले से लेट है तो यानी इसको संतावन, संतावन, संतावन मिनट और लेट करना है तो संतावन, तो संतावन और गुने 60 कर लीजिएगा तो टोटल कितना सेकंड हो जाएगी, क्योंकि सेकंड 1 मिनट में 3 सेकंड लेट हो रहा है तो संतावन गुने 60 कर लीजिए तो सौ छह का बयालीस और छः पचे तीस, सात छह के बयालीस और छः पचे तीस चार चौंतीस, यानी आ जाएगी 3420 सेकेंड, 3420 सेकेंड। अब क्या बोला जा रहा है, अब तो बताइए कि वह ट्रेन, वह ट्रेन जो है कितना मिनट में, कितनों मिनट के बाद वह 1 घंटा विलंब होगा, कितना, तो संतावन मिनट तो चलाना है तो इतना विलंब हमको करना है, 3420 मिनट विलंब करना है। और जानते हैं कि एक मिनट में, एक मिनट में वो ट्रेन जो है ना है 3 सेकंड लेट चल रही है, 1 मिनट में कितना 3 सेकंड लेट चल रही है, एक मिनट में कितना, तीन सेकंड लेट चल रही है, इसको काट दीजिए, जो आ जाएगा जो हमारे आंसर। ग्यारह तिया तैतीस, एक और दो तो चार तिया बारह और शून्य, यानी कि ग्यारह सौ चालीस, ग्यारह सौ चालीस जो मिनट होगी हमारी, ग्यारह सौ चालीस, ग्यारह सौ चालीस मिनट जो होगी, एक घंटा, एक घंटा जब लोट, लेट होगा तो ग्यारह सौ चालीस मिनट चलेगा, तब एक घंटा ट्रेन जो होगा लेट होगा। कोई दिक्कत? इसको तो समझने में कोई दिक्कत नहीं होगी, और किसी का आंसर न, आया भी नहीं। नेक्स्ट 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 इसको देख लीजिए क्या करना है। डेडिकेट, डेडिकेट का अक्षर का प्रयोग करके कौन बनाया जा सकता है। इसमें बोला है कि कौन अक्षर जो है बनाया जा सकता है। तो सबसे पहले आगे देखेंगे तो इसमें डी ई है तो हाँ डी ई है, सी है, सी है, आई है, आई है और डी है, डी है, दो गो डी है तो दो गो डी यहाँ भी, और ई है तो ई दो गो यहाँ भी। ये बनाया जा सकता है क्योंकि इसका टोटल जो बर्ड लेटर है वो यहाँ मिल रहा है, तो ये जो है बनाया जा सकता है। आगे देख लेते हैं हम लोग, इसमें देखिए एम दिखाई दे रहा है, इसमें कहीं एम दिखाई दे रहा है तो नहीं, तो ये नहीं बनाया जा सकता है। इसको देख लेते हैं, डिराइड डी ई आर, आर यहाँ है लेकिन इसमें आर कहीं दिखाई दे रहा है नहीं, ये भी बनाया नहीं जा सकता। इसमें देखिए एक यू दिखाई दे रहा है और इसमें एक यू भी, एक भी यू नहीं दिखाई दे रहा, इसलिए भी इसको भी बनाया नहीं जा सकता है, इसीलिए सिर्फ एक को ही, ऑप्शन नंबर एक को ही सिर्फ बनाया जा सकता है। कोई दिक्कत? ये तो आसान हो गई। और इसको भी बनाइए, ये भी काफी आसान है और ये दो प्रश्न है। देखिए इसमें क्या कह रहा है, जेड एक्स, तो इसमें देखिए क्या चीज क्या है, जेड और बाई, जेड और बाई माइनस एक किया है। उसके बाद बाई में क्या चीज माइनस बाई का नंबर 25 होता है, डब्लू का 23, यानी माइनस दो किया है, तो माइनस एक माइनस दो माइनस इसी प्रकार से यहाँ माइनस तीन किया होगा, तो और डब्लू में से माइनस तीन करेंगे तो डब्लू का नंबर होता है कितना, तेईस, और तेईस में से तीन घटाएंगे तो बीस, और बीस का क्या चीज होता है टी, तो यानी टी से बनेगा तो ओ से खत्म हो गई और बाकी जो टी से बनने वाली है। नेक्स्ट देखते हैं, नेक्स्ट क्या है चीज है, एक्स, एक्स का नंबर 24 और 24 में से 2 घटाया है तो 22, 22 में से 3 घटाया है तो 19, और 19 में से हम लोग 4 घटाएंगे तो 19 में से अगर जो 4 घटाएंगे तो 15, और 15 किसका होता है ओ का, तो ओ का, तो टी के बाद ओ आना चाहिए, तो टी के बाद ऑप्शन नंबर 1 में है, बाकी 2 में नहीं है। कोई दिक्कत देख लीजिए किसी में है नहीं ना। नेक्स्ट देख लेते हैं हम लोग, हम लोग 16 में से माइनस तीन किया है तो सॉरी 16 में से प्लस तीन किया है तो कितना 19, और 19 में से प्लस तीन किया है तो कितना 22, और 22 में से हम लोग भी प्लस तीन करेंगे तो 25, 25 में बाई में आना चाहिए, तो बाई तो है नहीं किसी में, बाई सिर्फ एक ही में है, तो आगे चेक करने की कोई जरूरत नहीं है। चट मंगनी पट बिया है, यानी तुरते हमको कर देना है इसका काम, ज़्यादा देर लगाना नहीं है। नेक्स्ट देख लीजिए, नेक्स्ट आसान है, इसको ज़्यादा टाइम, इसको आंसर दे दीजिए, बहुत आसान क्वेश्चन है, इसको आंसर दे दीजिए। देखिए क्या चीज, ये दो आपको जो हाफ सर्किल अर्धवृत्त जो आपको दिखाई दे रहा है, ये दोनों को जोड़ दिया है तो एक वृत्त बना है, तो इसको भी दोनों को हम लोग जोड़ देंगे तो एक वर्ग नहीं बन जाएगा, बनेगा एक वर्ग। ज्यादा तो इसमें करना नहीं है, कुछ टूटल है उसको जोड़ देना है। देखिए टंगस्टन का फिलामेंट से वैसा संबंध है। टंगस्टन, टंगस्टन एक धातु है। अब फिलामेंट जानते हैं ना कि बल्ब, बल्ब में जो लगा हुआ रहता है, बल्ब में लगा हुआ रहता है, ऐसे रहता है जो इस प्रकार से बल्ब में लगा हुआ रहता है, उसी, इसी को हम लोग फिलामेंट कहते हैं। यह टंगस्टन धातु से बना हुआ रहता है, क्या चीज, फिलामेंट। तो उसी प्रकार से बोलता है। तो सोना का संबंध, सोना से हम लोग फिला, टंगस्टन से हम लोग फिलामेंट बनाते हैं, तो सोना से हम लोग आभूषण को बनाते हैं। जेवरात को देखते होंगे महिलाएं जो है सोना के सिकरी, मंगलसूत्र सब पहनती है, तो सोना से क्या चीज हम लोग बनाते हैं, आभूषण बनाते हैं। कोई दिक्कत, कोई दिक्कत नहीं। नेक्स्ट देख लीजिए, इसमें क्या कह रहा है कि यानी आने वाला ये जो फिगर आपको दिखाई दे रहा है उसमें क्या भराने वाला है, ये फिगर है जो उसमें क्या भराना है, इसको देख लीजिए। तो सबसे पहले ये ऐसा बन रहा है तो ये जरूर यहाँ से कटेगा, और कटने के बाद क्या होगा, ये कटने के बाद क्या चीज होगा, देखिए इसमें एक बना है, इसमें दो बना है, इसमें क्या भराएगा, देखिए उसके बाद क्या चाहिए, एक सर्किल, दो सर्किल, यहाँ तीन सर्किल, तो यहाँ कितना सर्किल होगा ये आपको डिसाइड करनी है, यहाँ कितना सर्किल होगा। तो देखिए एक सर्किल, दो सर्किल, तीन सर्किल है, तो अ-, अगला बार भी कितना, तीन ही सर्किल होना चाहिए, कितना, चार गोला होना चाहिए। कितना गोला होना चाहिए, चार गोला, क्योंकि तीन में तो तीन भर दिया है, तो चौथा में चार गोला होना चाहिए। और चार गोला कौन है, एक दो तीन चार, कहीं पर भी चार गोला होना चाहिए। कोई दिक्कत? ये तो बिल्कुल गलत है। देखिए इस प्रकार से इसमें करता तो होता, ये दो कहाँ से लाया है भाई, दो कहाँ से लाया, लाया है भी तो दूर ही तुमको रखना चाहिए था, इसको भी कहानी खत्म। और ये तो सेम इसका डाल दिया है तो इस भी कहानी खत्म। ऑप्शन से बाई ऑप्शन भी इसको हटा सकते हैं, कोई दिक्कत? इसको बनाइए, इसको बनाइए, बहुत ही आसान है। इसको भरने वाला है कि यानी इसमें जो है क्या भराने वाला है, इसमें जो दिया हुआ है खाली स्थान उसमें क्या भराएगा। देखिए क्या चीज किया है, पाँच गुने पाँच ये दोनों कर दिया है, पाँच गुने पाँच तो कितना होता है पच्चीस, और इसको इसको गुना कर दिया है तो तीन गुने चार, चार तिया के बारह, और दोनों के क्या चीज दोनों को गुना करके सामना सामने वाले को गुना करके जोड़ दिया है, और जोड़ने के बाद बा सात पाँच बारह, दो एक तीन सैंतीस आ गई। तो इसी प्रकार से इसमें भी हम करेंगे, सामने सामने वाला को गुना करके जोड़ देंगे तो छः गुने पाँच और प्लस कितना तीन गुने तीन, तो कितना आ जाएगा छः पचे तीस और प्लस नौ कितना हमारा फाइनली जो आ जाएगा उनचालीस। उनचालीस है क्या? आप सोचिएगा कि इसको चेक कर लेते हैं क्या यह सही है कि नहीं, तो वो आपका आप संतुष्टि के लिए इसको चेक कर सकते हैं। ये मिल गई, आगे भी चेक करके देखते हैं क्या ऑप्शन में आ रही है या नहीं आ रही। आ गई, कहानी हमारी खत्म, कोई दिक्कत नहीं। अब देखिए, अब इसको देखिए, इसको बनाइए आप, इसको बनाइए, ये भी बढ़िया क्वेश्चन है, ये भी क्या चीज बढ़िया क्वेश्चन है, इसको बनाइए। क्या चीज बोल रहा है, <coughs> क्या चीज बोल रहा है इसमें देखिए, पंद्रह से 160 के बीच में कितनी संख्या ऐसी है जो सत्रह से विभाजित विभाजित है लेकिन चार से नहीं। बोल रहा है कि पंद्रह से 160 के बीच कितना ऐसी संख्या है, पंद्रह से 160 के बीच कितना ऐसा संख्या है जो सत्रह से विभाजित होना चाहिए लेकिन चार से नहीं। तो कुछ नहीं करेंगे, सत्तर का आपको पहाड़ा आता है तो सत्तर का पढ़ लीजिए। देखिए सत्तर का सत्रह, सत्रह दूनी चौंतीस, सत्तर तिया इक्यावन, सत्रह चौ अड़सठ, सत्रह पचे पचासी, सत्रह छक दोतल से, सत्तर सते उन्नीसा से, सत्रह अठी छत्तीस से, सत्तर नामा अगर जो हम लोग तिरपन्ना से कर देंगे, सत्तर नामा तिरपन्ना से, और सत्रह दहाए सत्तर से अगर जो हम लोग करते हैं तो सत्रह से ज़्यादा आ जाएगी। कोई दिक्कत? सत्रह से ज़्यादा आ जाएगी कि नहीं आ जाएगी? अब उसके बाद देखते हैं चार से विभाजित नहीं होना चाहिए, तो चार से विभाजित कौन कौन नहीं हो रहा है उसको देख लीजिए। चार से विभाजित तो देखिए चौंतीस क्या चार से विभाजित हो रहा है? तो नहीं, चार से विभाजित ये नहीं हो रहा है। अड़सठ क्या हो रहा है? तो सात चौका अट्ठाईस, तेरह चौका अड़सठ, यहाँ अड़सठ कट रहा है तो अड़सठ इसमें नहीं होगा, क्योंकि अड़सठ क्या चीज, अड़सठ जो है कट रहा है तो अड़सठ क्या होगा, नहीं होगा। उसके बाद देख लीजिए पचासी तो नहीं कटेगा, एक सौ दो क्या चीज चार से कट रही है तो ये भी एक सौ दो जो है चार सौ नहीं, लेकिन छत्तीस जो है, छत्तीस चार, एक सौ छत्तीस जो है चार से कट रही है, इसको भी हम लोग हटा देंगे। अब बोल रहा है कि अब जो बच गई वो टोटल संख्या कितना है, एक दो तीन चार पाँच छः और एक कितना सात, सात संख्या है जो पंद्रह से लेकर के एक सौ साठ तक तो है, लेकिन सत्रह से विभाजित हो रही है लेकिन चार से विभाजित नहीं हो रही है। उस संख्याओं की संख्या कितना है, तो उस संख्याओं की संख्या सात है। कोई दिक्कत? देखिए कितना आसानी से बन गया। नेक्स्ट, नेक्स्ट क्या इस क्या रहा, कब, कब का मतलब समय होता है। अब जैसे कि कोई बोलता है कि ये इस टाइम में तुमको हमारे घर आ जाना है, कोई जैसे फ्रेंड हो गया, जैसे कि गर्लफ्रेंड से जाते होंगे मिलने के लिए, तो आप बता, वो बता देते हो कि आज मिलना है, आप तुरंत जवाब देते हो बिना सोचे समझे कब मिलना है। कब का मतलब वो टाइम बताएगी, क्या चीज कब का मतलब कि शाम है, हाँ तीन बजे मिलना है, चार बजे मिलना है, पाँच बजे मिलना है, तो कब का रिलेशन समय से। अब तुरंत बोल देते होंगे कि कब के बाद कहाँ मिलना है, कहाँ के मतलब किस स्थान पर मिलना है, तो यह जगह से रिलेटेड है, यानी कि किस जगह पर तुमको मिलना है वो बता दो, हम दौड़ल चले आएंगे हर पल तुम्हारे पास। कोई दिक्कत? देखिए इसको, यह ब्लड रिलेशन का, ब्लड रिलेशन के काफी बताते बताते थक चुके हैं, और इसको बताइए ज़्यादा अगर जो कुछ नहीं समझ में आएगा तो फर्स्ट वीडियो देख लीजिए, सेकेंड वीडियो अभी तक तो जो है टोटल पंद्रह वीडियो बन चुकी है। तो इसमें क्या चीज़ बोल रहा है, रीटा की ओर इशारा करते हुए निखिल ने कहा, रीटा की ओर इशारा करते हुए निखिल ने कहा, कौन कह रहा है? निखिल कह रहा है। मैं उनकी माता के पुत्र, मैं उनके माता के पुत्र, निखिल कह रहा है, मैं जो हूं ना, रीटा को ओर इशारा करते हुए निखिल ने कहा, मैं, मैं उनकी माता यानी रीटा के माता, रीटा के, रीटा के जो माता के एकलौते पुत्र, रीटा की माता के जो एकलौता पुत्र है ना, तो ये तो लड़की है, रीटा तो लड़की, नाम ही से लग रहा है कि लड़की, तो एक कोई एकलौता पुत्र होगा तो जरूर ये रीटा के भाई होगा, क्या चीज रीटा के भाई होगा। एकलौते पुत्र का पुत्र हूं, निखिल क्या चीज है, रीटा की माँ की एकलौता बेटा है, ओकर बेटा है, कौन है, ओकर बेटा निखिल है। तो अब पूछ रहा है रीटा का निखिल से क्या संबंध है, तो जिसके साथ का और से, के का की और लास्ट वाला से रिलेशन बनती है, जिसके साथ से लगा रह जाए, रीटा का निखिल से, यानी निखिल रीटा को क्या बोलेगी, तो अपने पापा की बहन को आप क्या बोलते हैं, तो निखिल के पि-, पिता हो गए और पिता, पिता की बहन हो गई, तो पिता की बहन को क्या चीज बुआ बोलते हैं, क्या चीज बुआ या फुआ, कुछ बोल दीजिए, बुआ या फुआ दोनों चलता है। नेक्स्ट, नेक्स्ट क्या चीज देखिए, इसमें कितना ऐड किया है, तो पांच ऐड किया है, फिर उसके बाद जीरो ऐड किया है। इसमें देखिए पांच ऐड किया है, फिर जीरो ऐड किया है, इसमें पांच ऐड किया है, फिर देखिए क्या काम कर रहा है, पांच ऐड करके जीरो ऐड करता है, फिर पांच ऐड करता है, फिर जीरो ऐड करता है। उसी प्रकार से हम लोग इसमें क्या चीज ऐड करेंगे, कितना ऐड करेंगे, तो पांच, तो सोलह पांच इक्कीस, और सोलह पांच इक्कीस हो जाएगा, और इक्कीस आ, नहीं सॉरी, अभी कितना, अभी जी पाँच तो ऐड कर ही ना दिए हैं, तो इस बार कितना ऐड करना है, जीरो ऐड करना है। तो सोलह में जीरो ऐड करेंगे तो सोलह, और उसके बाद पाँच ऐड करेंगे तो सोलह पाँच इक्कीस, और सोलह और इक्कीस होगा, सोलह और इक्कीस ऑप्शन नंबर बी में है, सोलह और इक्कीस। कोई दिक्कत? नेक्स्ट, नेक्स्ट क्या कह रहा है, यदि पांच से भाग होने वाली सभी संख्याओं और उनमें से एक पांच अंक आता है, क्या क्या बोल दिया है देख लीजिए इसको, क्या बोल रहा है, यदि पांच से भाग होने वाली सभी संख्या जिसमें एक अंक पांच आता है और उनमें से एक से पचास तक के बीच पांच अंक, पांच का अंक हटा दिया जाए तो कितना संख्या होगा। तो सबसे पहले बोल रहा है कि एक से पचास तक, एक से कितना तक, पचास तक, तो एक से पचास तक टोटल जो संख्या है, एक से कितना तक, पचास तक संख्या टोटल की बात कर रहा है, एक से पचास के बीच में और जी, और एक से पचास के बीच में टोटल संख्या की बात कर रहा है, एक से कितना, पचास तक के बीच में संख्या की बात कर रहा है। तो सबसे पहले हम लोग क्या चेक करेंगे, एक से पचास तक के बीच में संख्या को लिख-, लिखेंगे। तो एक से पचास यानी दो संख्या हट जाएगा, एक से पचास लिखना होगा हमको इसके बीच में, तो एक और पचास के बीच में ही टोटल संख्या कितना आ जाएगी, टोटल संख्या कितना आ जाएगी, तो टोटल एक और पचास में एक और दो संख्या हटाना है, तो पचास में अगर जो हम लोग दो माइनस करेंगे तो अड़तालीस, तो कहेंगे कि ये दोनों के बीच जो होगा टोटल नंबर ऑफ संख्या जो होगी अड़तालीस होगी, कितना अड़तालीस। और उसके बाद क्या बोला है, पांच अंक हटा देना चाहिए, पांच अंक हटा देना यानी जितना भी पांच पांच वो अंक में आएगा ना उसको हटा देना है। तो पांच क्या चीज, पांच पंद्रह पच्चीस, क्या चीज बोला है, पांच अंक हटा दिया जाए और कितनी संख्या शेष बच जाएगी। यदि एक पांच आता है तो पांच से य-, यह बोल दिया, पांच से भाग देने वाली सभी संख्या को हटा देना है, तो पांच से भाग देने वाली सभी संख्याओं को क्या चीज करना है, तो हटा देना। टोटल अभी तक तो अड़तालीस संख्या है, पांच और एक से पचास तक में पांच से भाग लगने वाली कौन कौन संख्या होगी, तो पांच होगी, दस, पांच तिया पंद्रह, पांच चौ बीस, पचे पच्चीस, पांच छक तीस, पांच सते पैंतीस, और पाँच अठी चालीस और पचनमा पैंतालीस। इतना संख्या को और हटा देना है। पहले तो दो हट गई, एक अड़तालीस बचल था, तो अड़तालीस में और कितना संख्या हटाएंगे हम लोग, तो एक दो तीन चार पाँच छः सात और आठ और एक क्या चीज नौ, और अड़तालीस में से अगर जो हम लोग नौ घटा देंगे, अड़तालीस में से हम लोग अगर जो नौ घटा देंगे तो बचेगा कितना, उनचालीस, यानी उनचालीस संख्या अब दोनों के बीच बच जाएगी। कितना, उनचालीस संख्या। समझ में आया क्या कह रहा है? कह रहा है, फिर से एक बार इसको पढ़ लीजिए उसके बाद बनाइए। यदि पांच से भाग होने वाली सभी संख्या, पांच से जितना भी संख्या भाग लगेगा उसके बारे में चर्चा कर रहा है।
और इनमें से एक अंक पांच, एक अंक पांच आता है, पांच आता है इसमें तो जानते हैं, और एक से एक से पचास के बीच में, तो एक से पचास के बीच में कह रहा है तो एक से पचास के बीच में टोटल संख्या अड़तालीस को हो जाएगी, और पाँच, पाँच, पाँच के और पाँच का अंक हटा दिया जाए, पाँच का अंक भी हटा दिया जाए तो कितना संख्या बच जाएगा, पाँच से भाग देने वाली टोटल संख्या को हटा देंगे तो ये दोनों के बीच जो है कितना संख्या बचेगी, तो माइनस करके आंसर लाना है, कितना उनचालीस। कोई दिक्कत? इसको देख लीजिए क्या चीज का है, डी और सी, डी और सी माइनस एक किया है, क्यू और आर, क्यू, क्यू के बाद आर आता है तो प्लस एक किया है, पी और ओ माइनस एक किया है, फिर भी और डब्लू प्लस एक किया है, फिर ई और डी माइनस एक किया है, यानी माइनस एक प्लस एक माइनस एक प्लस एक का मामला चल रहा है, तो इसमें भी हमको माइनस एक प्लस एक करेंगे तो फर्स्ट में माइनस एक करेगा तो आई, आई में से माइनस एक करेंगे तो एच ए यू खत्म, एम खत्म, दो गो एच से। इसके बाद माइनस किए थे, अब, अब क्या चीज करना है प्लस, तो प्लस एन में से एक प्लस करेंगे तो चौदह एक पंद्रह ओ आ जाएगा। फिर भी में से एक माइनस करेंगे तो भी बाईस इक्कीस नंबर में यू आता है तो यू होगा। एच ओ यू किस में है, एच में एच ओ आर है, इसमें एच ओ यू है, बाकी को चेक करने की कोई जरूरत नहीं है, डायरेक्ट आराम से बन गई, कोई दिक्कत। हम्म, आगे देख लीजिए, इसको बनाइए, इसको बनाइए, क्या चीज बोल रहा है। देखिए ये भी बहुत बढ़िया क्वेश्चन है, इसको भी बनाइए, बहुत बढ़िया क्वेश्चन है। क्या चीज बोल रहा है, कुछ मित्र ने पिकनिक पर जाने का निर्णय, निर्णय लिया था। कुछ मित्र जो है पिकनिक पर जाने का निर्णय, मान लिया जाए हमरा मालूम नहीं है, एक मित्र जो है पिकनिक पर जाने के प्रयास किया है और इस पर सात सौ अड़सठ रुपया खर्च करने का निश्चय किया। अब कुल मित्र जो गया है ना, वो सोचा है ना कि अगर जो हम लोग पिकनिक पर जाएंगे ना तो टोटल हम लोग को खर्च जो होगा ना सात सौ अड़सठ रुपया होगा, और इनमें से चार मित्र न आने के कारण मित्र का सोलह रुपया अतिरिक्त बढ़ जाता है और मित्र जो है नहीं आता है, जिसके कारण सोलह रुपया बढ़ जाता है। तो देख लीजिए सबसे पहले टोटल कितना है, सात सौ अड़सठ है। कई कई रुपया बटेगा तो यानी चार मित्र नहीं आया था तो एक्स माइनस फोर करेंगे, चार मित्र नहीं आया है। और क्या चीज, तब क्या चीज बोला है कि तब जाकर के चार मित्र नहीं ना आया है, तो यानी सात सौ अड़सठ में चार मित्र आता तो सात सौ अड़सठ न होता, चार मित्र नहीं आया तो चार मित्र और ऐड कर देंगे एक्स में तो सात सौ अड़सठ, और तो सोलह रुपया बढ़ जाता है। लीजिए भाई सोलह रुपया बढ़ जाता है। अब तो बोला है कि अब कई कई, तो अब बोल रहा है कि मित्र पर कितने पिकनिक पर गए हैं, तो टोटल मित्र के सात सौ अड़सठ किया था और टोटल मित्रों की संख्या क्या चीज है एक्स। अब इसको सोल्व कर लीजिए, नहीं सोल्व करने का में बन रहा है तो इसको इधर के कर लीजिए, सात सौ अड़सठ प्लस कितना एक्स प्लस फोर, इसको इधर ले आइए तो माइनस सात सौ अड़सठ बटा एक्स बराबर कितना माइनस सोलह कर लेंगे, माइनस क्या चीज सोलह कर लेंगे, बाकी सोल्व करके जो आएगा वो आंसर हुआ। आप अपने से खुद से सोल्व कर सकते हैं, कोई दिक्कत? आगे देख लीजिए। एक बस पुरुष तथा उनकी आधी संख्या के बराबर महिलाओं, क्या बोल रहा है, एक बस जो है पुरुष तथा उनकी आधा, पुरुष जितना है ना ओकर आधा महिला है और संख्या महिला ओकर आधा संख्या के बराबर है, उसको लेकर दिल्ली से चलती है। और वो एगो बस जो है ना दिल्ली से लेकर के चलती है, जितना पुरुष है ओकर आधा महिला है, वहां से लेकर के चलता है। ओकर बाद क्या चाहिए, मेरठ पहुंचता है। दिल्ली से जब मेरठ पहुंचता है ना तो क्या काम करता है कि पांच महिला सवार, दस पुरुष उतर जाता है। जब मेरठ पहुंचता है ना बस तो दस गो पुरुष उतर जाता है और ओकर जगह पर पांच गो महिला जो है बस में चढ़ जाता है। अब बस में पुरुष तथा महिलाओं की संख्या बराबर हो जाती है। तब क्या होता है कि पुरुष और महिला की संख्या बराबर हो जाती है। तो प्रारंभ में दिल्ली से कुल यात्रा कितना किया था, दिल्ली में कुल बस में कितना लोग चढ़े थे। अब देख लीजिए, तो सबसे पहले हम लोग डिसाइड करेंगे, बाई ऑप्शन से चेक करेंगे। क्या चीज, बाई ऑप्शन से चेक करेंगे। मान लिया जाए सबसे पहले छत्तीस को हम ले लेते हैं कि टोटल संख्या छत्तीस है, छत्तीस है तो छत्तीस के आधा कितना हो जाएगा अट्ठारह, छत्तीस के आधा अट्ठारह, यानी छत्तीस के आधा कितना हो जाएगा अट्ठारह, अट्ठारह हो जाएगा। और क्या चीज बोला है, क्या चीज, ये दो गो के जोड़ करके ना छत्तीस करना है, तो दो गो को जोड़ करके आधा के क्या चीज बोला है, जितना संख्या है ना ओकर आधा के आधा, तो अठारह के आधा, अठारह के आधा के आधा करेंगे तो कितना हो जाएगा नौ। ये ब-, मामला बन नहीं रही है ये मामला। और इसको अगर जो दस को उतारेंगे तो आठ बचेगा, इधर पांच को चढ़ाएंगे तो तेरह। क्या मामला सेट हो रही है? नहीं मामला सेट हो रही है। तो ये आठ पांच, अब बोला है कि उतरा है और चढ़ा है तो बराबर होना चाहिए, तो आठ और पाँच तेरह हो गया, तो ये तो मामला सेट नहीं कर रही है, और ये नहीं सेट कर रही है तो नेक्स्ट देख लेते हैं। मान लिया जाए कि टोटल जो है, टोटल पैंतालीस संख्या है, कितना है पैंतालीस, <coughs> टोटल पैंतालीस, और बोल रहा है टोटल पैंतालीस है और बोल रहा है कि टोटल पैंतालीस बाई ऑप्शन चेक कर रहे हैं, तो जितना पुरुष है और महिला है दोनों की संख्या हुआ चढ़ा है, तो मान लीजिए एगो तीस चढ़ा होगा, दूसर का पंद्रह चढ़ा होगा, तब तो एक आधा हुआ, तीस और पंद्रह के जोड़ेंगे तो पैंतालीस आ ही गया। और क्या चीज बोला था, दस गो जब पुरुष उतरता है ना तो महिला दस गो पुरुष चढ़ता उतरता है तो महिला मेरठ में ना पांच गो महिला चढ़ जाती है, और पांच गो जब महिला चढ़ती है ना, पांच गो महिला जब चढ़ती है ना तो दोनों की संख्या बराबर, तो बीस तीस में से दस पुरुष उतर गया बीस, और पंद्रह गो महिला है और पांच गो महिला को और चढ़ा देंगे तो बीस, तो दोनों की संख्या बराबर हो गई। तो अब पूछ रहा है कि शुरुआती में कितना दोनों था, तो दोनों तो पैंतालीस पर किए थे, तो तीस और पंद्रह, तीस गो पुरुष था, पंद्रह गो महिला थी, और दोनों मिला के बोला है दोनों मिला के कुल कितने यात्री थे, तो पैंतालीस यात्री थे। कोई दिक्कत? नेक्स्ट देखिए, कैंची और कपड़ा, कैंची कपड़ा, कैंची क्या करता है कि कपड़ा को काटने का काम करता है। कैंची क्या चीज काम करता है? कपड़ा। तो लेखनी स्याही को काम करता है नहीं, तो क्या चीज? अस्तूरा, अस्तूरा जानते हैं जो दाढ़ी बनाने वाला होता है उसको अस्तूरा, तो अस्तूरा की काम करता है दाढ़ी काटने का काम। इसे संबंध बताना था कि कैंची कपड़ा काटने का काम आता है तो अस्तूरा क्या चीज काम आता है? दाढ़ी काटने का काम आता है। कोई दिक्कत? नेक्स्ट, नेक्स्ट देख लीजिए, न्यायाधीश का जो संबंध न्याय से है उसी प्रकार संसद का संबंध राष्ट्र से होगा। संसद का संबंध क्या चीज से होगा? राष्ट्र से होगा। इसको बनाइए, इसको बनाइए, तीस सेकेंड का टाइम है, इसको बनाइए, तीस सेकेंड का टाइम है, इसको बनाइए, तीस सेकेंड का टाइम है और इसको बनाइए, तीस सेकेंड का टाइम है और इसको बनाइए। हो गया, तीस सेकेंड हो गया, किसी का जवाब नहीं आया। अब देखिए मैं बताता, ए बी सी डी पांच गो मित्र है, ए बी सी डी कितना मित्र है? पांच मित्र है। ए, ए जो है बी से छोटा है, ए जो है ना, ए जो है ना बी से छोटा है, बी से छोटा कौन है? ए, मगर ई से लंबा है। ए जो है ना बी से छोटा है मगर ई से जो है ना लंबा है, ई से लंबा है। आगे देख लीजिए, सी सबसे लंबी है, सी दी का बोल रहा है ना कि सी जो है ना सबसे लंबा है, अब बी, अब बी जो है ना डी से बहुत छोटा है, बी जो है ना डी से बहुत छोटा है। क्या चीज बोला है? डी ना बी से बहुत छोटा है, डी जो है ना बी से बहुत छोटा है, तो यहाँ हो सकता है डी का स्थान कहीं फिक्स नहीं हुआ होगा। और ए से कुछ लंबी है, लेकिन बोल दिया है ए से कुछ लंबी है, बी से छोटा है, तो यानी ये दोनों के बीच में ही आएगा। तो सबसे छोटा कौन है? तो सबसे छोटा ई है। सबसे छोटा कौन है? ई है। कोई दिक्कत? जिस प्रकार से बोला है उसको हम लोग सजा देंगे और बनाएंगे। देखिए क्या चीज बोला है इसमें, नीचे दी गई विकल्पों में से विषम शब्द चुनिए। कौन शब्द चुनना है? विषम शब्द। विषम शब्द का मतलब सबसे अलग शब्दों को क्या चीज करना है? चुन करना है। तो क्या चीज बोला है? विषम शब्द। गैरेज, गैरेज में गाड़ी उड़ी रहती है। नौका घाट, नौका घाट मतलब नौका घाट यानी नदी के किनारे जो घाट रहती हुआ तो नौका, तो वो भी गाड़ी ही हो गई। विमानशाला, विमानशाला मतलब जो हवाई उवाई जहाज जो वहाँ, जहाँ रहता है उसको विमानशाला हम लोग कहते हैं। उपवन, उपवन में तो पेड़ पौधा रहता है, उपवन में क्या चाहिए? पेड़ पौधा। तो सबसे अलग कौन है इसमें? उपवन है। कोई दिक्कत नहीं। इसको गिन लीजिए, इसमें नंबर ऑफ ट्रायंगल कितना है, इसका भी टाइम दे दें, इसका भी टाइम दे देते हैं, लीजिए इसका भी समय दे देते हैं 20 सेकेंड, काउंट करके बताइए क्या बन रहा है। 20 सेकेंड हो गई, कहानी खत्म। देखिए क्या जी कह रहा है आपको। हम कल, जब कल वाली क्लास आप किए होंगे तो आप जरूर देखे होंगे कि मैं बताया हूं कि इतना जो एक ऐसा फिगर बन जाए तो इसमें नंबर ऑफ ट्रायंगल 3 होता है, त्रिभुजों की संख्या कितना होता है? 3। तो आप लोग देख लीजिए, एक हिया बन रहा है इसी प्रकार का, एक यहाँ बन रहा है इसी प्रकार का, एक यहाँ बन रहा है इसी प्रकार का, तीन गो, तो तीन गुने तीन गुने, अ, सॉरी, तीन जोड़ तीन जोड़ तीन कितना, टोटल 9 त्रिभुज तो हो गई इतना में। आगे अब हम लोग को गिनना है, आगे यानी साइड वाला तो गिन दिए, आगे गिनना है। तो एक देखिए हिया गिनाई दे रहा है, तो 1 2 3 और 4, टोटल कितना हो गया 4, तो 9 4, 9 में 4 अब जोड़ेंगे तो 13 हो गई, 9 में 4 जोड़ेंगे तो 13 हो गया। अब और देखिए क्या चीज, अब और क्या चीज देखिए, ये बड़ा वाला त्रिभुज को क्या हम लोग गिने हैं, बड़ा वाला को नहीं ना गिने हैं, तो एक और ऐड कर लीजिए। क्या चीज, इसको हम लोग गिने हैं, नहीं ना गिने हैं, एक और ऐड कर लीजिए, तो 9 और 6 कितना, 9 6 15, यानी टोटल त्रिभुजों की संख्या कितना हो गई, 15। कोई दिक्कत, कोई दिक्कत?
इसको बनाइए। ब्लड रिलेशन का क्वेश्चन देखिए बहुत ज़्यादा बार पूछ, बहुत ज़्यादा पूछ रहा है, इसीलिए ब्लड रिलेशन और जो है डायरेक्शन वाला हम लोग ज़्यादा बनाएंगे। एक लड़का का परिचय कराते हुए एक औरत ने कहा, एक औरत जो है, औरत है एक औरत, वो लड़का का परिचय कराते हुए कहता है कि लड़का का परिचय कराते हुए एक लड़का का औरत परिचय करा रहा, औरत ने कहा उसके मामा, यानी लड़का के कोई मामा है तो मम्मी होंगे, और मम्मी का कोई भाई होगा, मामा, मम्मी का कोई चीज क्या चीज होगा, भाई होगा, तो भाई होगा तो एकर मामा, एकर मामा क्या चीज, वो लड़का के मामा के मामा के मामा, लड़का के मामा का मामा, एकर आओ मामा, तो एकरो मामा के कोई बहन होगा, और सॉरी माँ होगी, और माँ का कोई भाई होगा तो एकरो मामा, क्या चीज, मामा के मामा, मामा के मामा परस्पर भाई, मेरे मामा का भाई है। तो ये औरतिया के मामा जो होगी ना, तो ये देख रहे हैं ये औरतिया के मामा, ये औरतिया के माई का मामा जो है ना, एक और भाई है ये औरतिया के, ये औरतिया के मामा के भाई हैं। तो मान लिया जाए एकर मामा के मामा, ये औरत के मामा के परस्पर दोनों भाई है, तो ये औरत यहाँ होगी, तो ये औरत यानी एक एकर भाई के मामा तो एकरो मामा, एकर भाई के मामा तो एकरो मामा, तो ऐसा भी हो सकता है इकलौती बहन तो नहीं बन सकता है। तो ये लड़का के एक क्या चीज लगेगा, या तो माँ लगेगी या तो मौसी लगेगी, तो मौसी ऑप्शन में है नहीं, तो ऑप्शन में माँ है तो माँ। देख रहे हैं ब्लड रिलेशन कितना है, कुछ नहीं करना है, ध्यान से पढ़ना है और हम लोग को बैठाते हुए चले जाना है, कोई दिक्कत। नेक्स्ट, ये देखिए इसमें चार में है और इसमें सबसे अलग कौन है उसको चूज करना है, सबसे अलग कौन है उसको देखना है, सबसे अलग को देख लीजिए। देखिए इसमें हम जो है लाइन को गिनेंगे तो एक दो तीन चार पाँच छः, एक दो तीन चार पाँच और छः, एक दो तीन चार पाँच और छः, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ, और देखिए ये तीन में जो छः छः लाइन है, इसमें आठ लाइन है, इसलिए सबसे अलग ए है। कोई दिक्कत। नेक्स्ट, अब देखिए पासा वाला तो सबसे आसान क्वेश्चन बनती है, पासा वाला तो पासा बना करके भी बताएं आप लोग को कि कोई दिक्कत नहीं। और देख लीजिए इसमें डबल कॉमन दिखाई दे रहा है, तीन इसमें भी है और तीन इसमें भी है, तीन इसमें भी है, पांच इसमें भी है। और देखिए तो चार का विषम जो बच गया वो चार का विषम होगा, चार इसमें है, चार का विषम क्या चीज एक। कोई दिक्कत, कितना आसान से बन गया। इतना ही आसान जो है एग्जाम में भी पूछती है, इतना ही आसान क्या चीज एग्जाम में भी पूछती है। तो इतना ये, ये, ये आसान पूछती है तो आसान को प्रैक्टिस, जैसे जैसा क्वेश्चन ये प्रीवियस ईयर वाला क्वेश्चन है।
देखिए ये भी बहुत ही बढ़िया क्वेश्चन है। मैं बताऊं कि डायरेक्शन वाला जो है क्वेश्चन बार बार एग्जाम में पूछ रही है। कैसा डायरेक्शन वाला जो है बार बार पूछ रही है, तो डायरेक्शन वाले को हम लोग प्रैक्टिस करते हुए चलेंगे। दो कार एक स्थान से एक ही समय पर चलती है। दो गो कार है एक स्थान से, यानी दो एक कार यहाँ है, एक ही स्थान से चलना शुरू किया और उनमें से एक 20 किलोमीटर प्रति घंटा चलता है और दूसरा जो है 15 किलोमीटर प्रति घंटा के रफ्तार से चलता है। तो तदनुसार दोनों दो दो घंटा यात्रा करने के बाद जो है दोनों के बीच कितनी दूरी है, दो और एक जो पंद्रह की बीस किलोमीटर प्रति घंटा जो चलता है ना वह उत्तर दिशा की ओर, तो उत्तर दिशा तो ए है, तो यानी दो घंटा दोनों चलता है, तो 20 किलोमीटर प्रति घंटा, तो दो घंटा में यह 40 किलोमीटर चला होगा। और दूसर का क्या बोल रहा है, दूसर का जो है 15 किलोमीटर प्रति घंटा चलता है और 15 या और यह किस दिशा में, और यह पूरब दिशा में, देखिए पूरब दिशा में चल रहा है, तो पूरब इधर है और पूरब दिशा में चल रहा है, तो 15 किलोमीटर तो ये भी दो घंटा में क्या चाहिए, दो घंटा में 30 किलोमीटर चलेगी। और दोनों के बीच के दूरी पूछ दिया है, तो यानी ये दूरी आपसे पूछ दिया है, तो ये दूरी निकाल लीजिए। मान लीजिए शून्य को हम लोग, जीरो को हम लोग क्या चीज हटा दिए, जीरो को हम लोग क्या चीज किए हटा दिए, तो आपको बताए थे तीन चार और पांच ट्रिपलेट बनती है, तो यहाँ क्या चीज हो जाएगा 50, इसमें भी शून्य था इसीलिए इसमें भी शून्य लगा दिए। नहीं तो ऐसा कर लीजिए, कर्ण का स्क्वायर, कर्ण बराबर होता है अंडर रूट एल का स्क्वायर प्लस आधार का स्क्वायर, एल का स्क्वायर प्लस आधार का स्क्वायर, ये दोनों इसको एल मान लीजिए, इसको ए मान लीजिए, और जो फाइनली आएगा आंसर वो हमारा आंसर हो जाएगा। तो कितना 50 किलोमीटर, कोई दिक्कत। नेक्स्ट, इसको बोल रहा है कि ये जो आपको दिखाई दे रही है इसमें सबसे अलग कौन है, ये जो आपको दिखाई दे रही है इसमें से आपको अलग कौन दिखाई दे रहा है, तो कुछ नहीं करना है। अगर जो आप सम विषम चुनना चालू किए तो इसमें गलती हो जाएगी, तो इसमें अलग कौन दिखाई दे रही है, देखिए एक ही को। लीप वर्ष किसे कहते हैं, वैसा वैसा वर्ष को कहते हैं जो चार से भाग देने पर पूरा पूरा कट जाए। तो इसको चार से भागा दीजिएगा तो क्या कटेगा, इसको चार से भागा देकर देखिए ये भी नहीं कटेगा, इसको चार से भागा देकर देखिए ये भी नहीं कटेगा, इसको चार से भागा देकर देखिएगा तो जरूर कटेगा। और इस पर सस्पिशन से तो भागा दे लीजिए, 98 है, चार दूनी आठ, अठारह नहीं कटेगा चार से, कोई दिक्कत नहीं तो संतुष्टि के लिए चेक करके भी देख सकते हैं, नो प्रॉब्लम। देखिए अभी आपको बताए थे ट्रिपलेट की, कुछ ट्रिपलेट है जो आज कर लीजिए, तीन चार पाँच छ आठ दस पाँच बारह तेरह पाँच बारह तेरह, कोई दिक्कत? और देख लीजिए, इतना याद कर लीजिए, और याद कीजिएगा तो नौ सोलह और पच्चीस, नौ सोलह और पच्चीस, बारह सोलह और बीस, तो बहुत सारे ट्रिपलेट हैं ऐसा ऐसा जिसको आपको याद करनी है। तो ऐसा ट्रिपलेट है, अगर जो मैथ में पढ़े होंगे तो इसको जरूर पढ़े होंगे, ले तो इसको भी बना लीजिए। अब ये बोल रहा एक व्यक्ति एक अगर जो ये याद रहेगा ना आपको, ये वाला याद रहेगा ना, तो डायरेक्शन वाला जो क्वेश्चन पूछ देगी आपको शॉर्टेस्ट डिस्टेंस, शॉर्टेस्ट डिस्टेंस जो है आप आसानी से बना पाइएगा। शॉर्टेस्ट डिस्टेंस क्या चीज आप आसानी से बना पाइएगा, तो इसको याद करना पड़ेगा। और ट्रिपलेट गूगल से भी सर्च करके मार सकते हैं, क्योंकि हम प्रैक्टिस करवाने के काम कर रहे हैं तो कुछ ट्रिपलेट बता भी दिए हैं और कुछ ट्रिपलेट निकालने का तरीका भी एक वीडियो में मैं ला करके दे दूंगा, ताकि आप आराम से वहां से ट्रिपलेट निकाल सकते हैं। एक व्यक्ति एक केंद्र बिंदु ओ से, लीजिए भाई एक वो बिंदु है, केंद्र बिंदु ओ है, एक व्यक्ति दक्षिण की ओर पाँच किलोमीटर, तो दक्षिण नीचे होता है और दक्षिण की ओर पाँच किलोमीटर चलता है, और तब वह दाहिने मुड़कर, और इधर हम लोग जा रहे हैं तो दाहिना किधर होगा, तो ए साइड होगा, तो यानी इधर मुड़ करके यह दाहिना मुड़ता है और दाहिना मुड़ करके वह क्या चीज बारह किलोमीटर चलता है, बारह किलोमीटर चलता है, तो बारह किलोमीटर, तो वह बिंदु ओ से कितना दूरी पर है, तो बिंदु ओ तो यहाँ है, तो ओ से कितना दूरी पर है, बिंदु ओ से कितना दूरी पर है, तो बताए थे पाँच बारह तेरह, पाँच बारह और तेरह का ट्रिपलेट बनता है, आपको बताए थे। और कर्ण बराबर निकालेगा तो पाँच का स्क्वायर प्लस बारह का स्क्वायर अंडर रूट में डाल दीजिएगा तो तेरह आ जाएगा। कोई दिक्कत? इसको बनाइए, ये बहुत ही आसान है, इसको बना करके देख लीजिए आप लोग। देखिए बारह अठारह तीस छह लिखा है भाई, सोलह बत्तीस चालीस आठ लिखा है, छत्तीस अठारह सत्ताईस, तो यहाँ क्या लिखेगा? देखिए कि छह जो है छह तीनों को काट रही है, आठ जो है तीनों के काट रही है, तो यहाँ क्या लिखे कि तीनों के काट दे, तीनों को काट दे, तो नौ रखेंगे तो नौ को काट देगा, छह रखेंगे तो सत्ताईस कटेगा नहीं, बारह रखेंगे सत्ताईस कटेगा नहीं, अठारह रखेंगे सत्ताईस कटेगा नहीं, नौ रखेंगे तो तीनों कट जाएगा। कोई दिक्कत? देखिए अब इसको, इसको देखिए, हम्म, क्या चीज बोल रहा है कि यदि अंग्रेजी वर्णमाला के प्रथम अर्धांश <coughs> क्या चीज बोला है? यदि अंग्रेजी वर्णमाला के प्रथम अर्धांश को विपरीत क्रम में लीजिए भाई, प्रथम अर्धांश को विपरीत क्रम में, तो प्रथम अर्धांश जानते हैं कि ए बी सी डी में टोटल 26 लेटर होता है और 26 लेटर के आधा कर दें तो आधा अर्धांश हो गई, तो एम तक हो जाएगा प्रथम अर्धांश। और देखिए तो इसको एक बार हम समझा देते हैं आपको। देखिए A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V V W X Y और कितना जेड। और देखिए तो इसमें टोटल 26 लेटर और 26 लेटर ये तेरह एम तक जो आपको दिखाई दे रही है ये प्रथम अर्धांश हुआ। क्या चीज? ये प्रथम अर्धांश, ये क्या चीज? प्रथम अर्धांश हुआ। और ये जो आपको एन से जेड तक जो आपको दिखाई दे रही है ये द्वितीय अध्या-, द्वितीय, द्वितीय अर्धांश है। क्या चीज? द्वितीय अर्धांश है, अर्धांश है। अब इसको बोल दे कि प्रथम अर्धांश को विपरीत में सजाइए चाहे द्वितीय अर्धांश को विपरीत में सजाइए, इससे कोई आपको डि-, डिस्टर्ब नहीं होगा। प्रथम अर्धांश और द्वितीय अर्धांश समझ गए। अब बोल दे, अब जैसे कि बोल दे कि इसका जो ए बी सी डी आपको लिखा हुआ दिखाई दे रहा है इसका बाएं ओर से, तो बायां ओर से इधर हम लोग चलेंगे। क्या चीज? बायां ओर से। अगर जो फर्स्ट वाला बोल दे बायां ओर से, तो बायां ओर से हमको इस साइड से चलना है, और दायां ओर से बोल कह दे तो दायां ओर से हम लोग को इस साइड से दायां ओर से चलेंगे। कौन साइड से? दायां ओर से, इस साइड से। अब बीच में कोई संख्या है जैसे कि A B C D E F G H यहाँ तक लिख दिया। अब कोई संख्या ई आ गया, अब बोले इसके बायां ओर कौन है, तो इसके बायां ओर बोले तो अब इधर बायां चलेंगे, इसके बायां बोले तो इधर बायां चलेंगे, और इधर दा-, दायां बोले तो इधर चलेंगे, दायां बोले तो किधर चलेंगे, इधर चलेंगे। कोई दिक्कत? इतना आपको मालूम रहेगा तो आप आराम से जो है अल्फाबेट वाला अर्धांश वाला बना सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं। तो कोई दिक्कत नहीं। तो इसको देख लीजिए क्या चीज बोला, यदि अंग्रेजी वर्णमाला को पर, अ, अंग्रेजी वर्णमाला जो है उसका प्रथम अर्धांश को विपरीत में सजा लीजिए। तो लीजिए हम लोग विपरीत में समझा सजा लेते हैं। तो एम एल के इधर से सजाइए ना sir, A B C D E F G H I J और के, विपरीत क्रम में सजा लिए। और दूसरे अर्धांश को वास्तविक में सब, सब वास्तविक पर सजा लीजिए। तो दूसरे, अब एन के बाद दूसरे स्थान दूसरा होगा, तो देखिए N M N O P Q R S T U V W X Y और क्या चीज जेड। अब बोल दिया है, सजा लिए हैं, अब कोई दिक्कत नहीं होना चाहिए। बाएं, अब क्या बोला है, बाएं से ग्यारहवां, बाएं से ग्यारहवां, अब बाएं से आइए ग्यारहवां स्थान, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस और ग्यारह, सी पर पहुंच गए।
बाएं से ग्यारहवा के दाएं सातवां कौन होगा? बाएं से ग्यारहवा के दाएं, तो बोले थे कि दाएं चलना है तो अब इधर से इधर चलेंगे, तो दाएं करना बोला है सातवां, तो एक दो तीन चार पाँच छः और सात, क्या चीज सातवां कौन सा स्थान होगा, कौन सा होगा, क्या चीज सातवां ना बोला है, तो एक दो तीन चार पाँच छः और सात, क्या चीज हो जाएगा आर, यार आर, कोई क्या चीज हो जाएगा आर, कोई दिक्कत नहीं। अब नेक्स्ट वाला में क्या चलेंगे, इसको अब मिटा देते हैं, इसको अब मिटा देते हैं। देखिए नेक्स्ट पी क्यू आर ना, हाँ बी और सी, बी और सी एगो डी ना, सी और डी। अब देखिए अब नेक्स्ट क्या है, दाएं से सातवें अक्षर, दाएं से सातवां, अब इधर दाएं है तो दाएं से सातवां, एक दो तीन चार पाँच छह और सात, कौन आ गया सात नंबर पर टी के बाएं ग्यारहवा, अब एक कर बाएं ग्यारहवा ले लीजिए, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह, ग्यारहवा कौन सा अक्षर होगा, तो कौन सा अक्षर होगा ई, कोई दिक्कत नहीं ना। अब देखिए प्रथम अर्धांश का वह अक्षर जिसका स्थान परिवर्तन नहीं होता, तो प्रथम अर्धांश का वह अक्षर जो दाएं से लिखे या बाएं से लिखे अक्षर परिवर्तित नहीं होगा। तो तेरह टोटल तेरह कितना होता है, टोटल नंबर कितना होता है, टोटल संख्या तेरह, और तेरह के आधा करेंगे हम लोग, तो तेरह के आधा करेंगे तो तेरह के आधा करेंगे तो प्लस वन करके हम लोग आधा करते हैं, तो चौदह बटा दो कितना, सातवां जो लेटर होगा वो बिल्कुल नहीं बदलेगा, A B C D E F G, यानी जी जो होगा बिल्कुल नहीं बदलेगा। आप राइट से लिखिए चाहे लेफ्ट से लिखिए, बिल्कुल बदलने वाला नहीं है। तो इसमें तो समझने वाली कोई बात ही नहीं था। प्रथम अर्धांश द्वितीय अर्धांश सिर्फ था, और प्रथम अर्धांश द्वितीय अर्धांश आराम से आप लोग समझे होंगे, कोई दिक्कत तो हुआ होगा नहीं। अब इसको बनाइए, अब इसको बनाइए, क्या चीज बोल रहा है, देखिए क्या चीज बोल रहा है। कितने डॉक्टर, क्या चीज, कितने डॉक्टर ना तो खिलाड़ी और ना ही कलाकार है। कई गो ऐसा डॉक्टर है जो नहीं खिलाड़ी है नहीं कलाकार है, तो इतना दूर तक लेंगे जो तो खिलाड़ी कोची कलाकार होगा, और इतना दूर तक लेंगे जो कोची कलाकार, तो बेचारा अकेले बच जाएगा सत्ताईस, सत्ताईस ना तो कलाकार है डॉक्टर है पर न कलाकार है और ना ही खिलाड़ी है, तो इसको तो चुन के आराम से बना सकते हैं, यहाँ कोई दिक्कत नहीं। आगे नेक्स्ट पढ़िए, आगे नेक्स्ट, कितने खिलाड़ी न तो कलाकार है और न ही डॉक्टर है। एरा में कितना खिलाड़ी है जो न कलाकार है और न डॉक्टर है, एकर मतलब खिलाड़ी की बात कर रहा है, तो इतना दूर तक तो लेंगे तो कलाकार हो जाएगा और इतना दूर तक लेंगे तो डॉक्टर हो गया, अब बच गया जो क्या हमारा हो जाएगा खिलाड़ी। तो 25 कितना खिलाड़ी कितना हो जाएगा 25। कितने कलाकार खिलाड़ी हैं, आप पूछ रहा है कितने कलाकार जो इसमें हैं वो खिलाड़ी हैं, कितने कलाकार जो हैं खिलाड़ी हैं, तो कलाकार होना चाहिए और खिलाड़ी दोनों होना चाहिए। कितने कलाकार खिलाड़ी हैं, तो देखिए कलाकार और खिलाड़ी की बात कर रहा है, कलाकार और खिलाड़ी यानी ये दोनों की बात कर रहा है कि यानी ये इसमें कलाकार भी होना चाहिए और खिलाड़ी भी होना चाहिए। और कलाकार इसमें इतनी तो अबे करता है, इतनी तो अबे, ये तीन ये भी आता है, कलाकार और खिलाड़ी दोनों आता है, तो कितना आता है बाईस और तीन पच्चीस। और तो हमको ये तो बोला है नहीं डॉक्टर के बारे में, तो ये तीन की इसे लेंगे, ये तो तीन जो है डॉक्टर भी है, तो कलाकार और खिलाड़ी सिर्फ बाईस है खाली, और दूसरा कोई है देखिए तो नहीं ना। नेक्स्ट, नेक्स्ट इसको बना करके आप लोग बताइए, बहुत ही आसान है, इसको बना करके बताइए। देखिए क्या चीज कह रहा है कि देखिए सबसे पहले इसको पकड़ने के लिए सिंपल तरीका मैं आपको बताता हूं। बी और ई इसमें क्या चीज कर रहा है, लास्ट और फर्स्ट में अंतर कितना के है, तो लास्ट और फर्स्ट को तीन माइनस किया है, कितना। आगे देखते हैं इसमें भी लास्ट और फर्स्ट को माइनस तीन किया है, इधर भी देखिए लास्ट और फर्स्ट को माइनस तीन किया है, तो लास्ट और फर्स्ट माइनस तीन होगा, तो लास्ट में से माइनस तीन हम लोग करेंगे, फर्स्ट में से माइनस तीन करेंगे, जो लास्ट वाला होगा तो एम, यानी किसके लास्ट में एम आ रहा, तो इसके लास्ट में एन आ रहा है, इसके लास्ट में ई आ रहा है, इसके लास्ट में एल आ रहा है, इसी के लास्ट में एम आ रहा है। देखिए तो कितना आसानी से बन गया, ज्यादा हम लोग को माथा झेलने की कोई जरूरत नहीं है, आसानी से हम लोग बना लेंगे, कोई दिक्कत नहीं ना। देखिए सी ई जी क्या किया है, देखिए इसमें दो जो ऐड किया है, इसमें भी दो ऐड किया है, इसमें भी दो ऐड किया है, तो आगे देखिए सी ई जी आई, आई में दो ऐड करेंगे तो नौ दो ग्यारह, ग्यारह के के होता है। के किस किस में है भाई, तो इसमें नहीं है खाली, और बाकी सभी में है। के के बाद देखिए आर इसमें भी है, आर इसमें भी है, यानी एच भी है इसमें, इसमें, यानी टोटल देखना पड़ेगा।
छः में तीन जोड़े हैं तो नौ, नौ में तीन जोड़े हैं बारह, बारह तीन में पंद्रह और पंद्रह तीन अट्ठारह, यानी आने वाला आर होगा ओ खत्म। यानी ये अब लास्ट वाला ग्यारह, ग्यारह में से माइनस एक करेंगे तो दस, दस में से माइनस एक करेंगे नौ, और नौ में से माइनस एक करेंगे तो आठ। आठ किसका आता है? एच का। लास्ट में एच कहाँ है? तो लास्ट में एच है, इसमें तो जे दिया है, कहानी खत्म। कोई दिक्कत? देखिए कितना आसानी से बन रही है। आह। देखिए इसको क्या करना है। यदि अंग्रेजी वर्णमाला को विपरीत क्रम में लिखा जाए तो बाएं से पंद्रहवें अक्षर को दाएं से, दाएं से, अब बोल रहा है ना अंग्रेजी वर्णमाला को विपरीत क्रम में लिखा जाए, तो लीजिए भाई अंग्रेजी वर्णमाला को विपरीत क्रम में जेड बाई एक्स डब्लू कितना छब्बीस, छब्बीस पच्चीस चौबीस तेईस बाईस इक्कीस, बाईस के बाद कितना U T S R Q Q P O, O के बाद कितना होता है N M L K J I H A, A J F E D C B और ए। कोई दिक्कत? इतना तक हम लोग विपरीत क्रम में लिख दिए। अब क्या बोला, बाएं से पंद्रहवा, तो बाएं तो हम बोले थे कि इधर से होता है, दाएं चलेंगे तो इधर से होगा, तो बाएं से पंद्रहवें अक्षर, तो बाएं से पंद्रहवा ले लीजिए, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह बारह तेरह चौदह और पंद्रह। क्या चीज आया? एल। पंद्रहवें अक्षर के दाएं, अब देखिए दाएं इधर जाएंगे और बाएं इधर आएंगे, के दाएं यानी एक कर के दाएं, के दाएं बोले तो बीच वाला कोई संख्या होकर एक कर दाएं इधर और बाएं क्या चीज इधर, तो के दाएं सातवां कौन होगा? एक दो तीन चार पाँच छह और सात, ई, ई दिया हुआ है तो ऑप्शन नंबर एक ई। कोई दिक्कत? जैसे बोले वैसे आपको सजा देना है, कोई दिक्कत कहीं पर नहीं होनी चाहिए। देखिए इसको बनाइए। यदि आयु बी, यदि आयु में बी जो है ए से बड़ा है, बी जो है किससे? ए से बड़ा है, कोई दिक्कत नहीं, परंतु सी से छोटा है। बी जो है ना ए से बड़ा है लेकिन सी से छोटा है, ई डी से छोटा है, डी तो दिया हुआ है नहीं तो आगे देखेंगे, परंतु ए से बड़ा है। डी जो है ना, डी जो ई, ई, डी जो है ना ई से छोटा है, डी जो है ई से छोटा है, ए से बड़ा है, ए से बड़ा है भाई तो ए, ए डी हो यहाँ हो जाएगा, और ई से छोटा है तो ई से छोटा है तो ई और ऊपर हो जाएगा, कहीं भी हो सकता है।
यदि सी डी से छोटा है, सी जो है ना डी से छोटा है, सी जो ये आपको दिखाई दे रहा है डी से छोटा है, अगर मतलब सी हिया होगा या हिया होगा, कहीं भी हो सकता है। तो आयु में सबसे बड़ा कौन है, तो आयु में देखिए ये सी जो है ना, ये सी से जो डी से छोटा है, तो आयु में सबसे बड़ा कौन होगा, डी होगा। कोई दिक्कत? इसको देख लीजिए, इसको क्या कह रहा है। एक पिता ने कहा अपने पुत्र से, पिता जो है ना अपने पुत्र से कहा, मैं तुम्हारी आधा उम्र के हूँ, मैं तुम्हारी आधी उम्र के हूँ। जब तुम पैदा हुआ था ना, तो अगर पिता की अभी उम्र 36 साल है, बोल रहा है ना पिता, जब तू पैदा हुआ था ना, तो पैदा हुआ था, मैं तू जब तू पैदा हुआ था ना, तो अभी से ना मैं तुम्हारी आधी उम्र के थू, अभी वर्तमान में जो हूँ। एक पिता ने अपने पुत्र से कहा, मैं तुम्हारी आधा उम्र का था, था जब मैं पैदा हुआ था। तो अभी पिता 36 साल के है तो बेटा 18 साल के होगा। तो पुत्र की आयु 5 वर्ष पहले क्या चीज होगा, माइनस पांच, तो 13 वर्ष का पुत्र अभी है वर्तमान में। कोई 5 वर्ष पहले पुत्र का उम्र कितना, 13। कोई दिक्कत? ये देखिए ब्लड रिलेशन का इतना बार बताए हैं, इतना बार बताए हैं कि बनाते बनाते हम खुद थक गए हैं, और बनाते बनाते थक जाने के कारण आपको क्या काम करना है, इसको होमवर्क के तौर पर रखिए, स्क्रीनशॉट ले लीजिए और होमवर्क में इसका आंसर आप जरूर बता दीजिए। ले लिए स्क्रीनशॉट, बहुत बढ़िया काम किए। अब नेक्स्ट हम बताएंगे आपको, नेक्स्ट क्या काम करेंगे बताएंगे, और नेक्स्ट का आंसर देख लीजिए। कुछ नहीं करना है इसमें, नौ गुने चार और गुने सात, नौ चौका छत्तीस में सात से गुना करेंगे तो सात छक्का बयालीस, सात चौ सतिया इक्कीस, चार कितना पच्चीस। तो इसी प्रकार से क्या चीज करेंगे, यहाँ भी हम लोग 21 में कितना गुना करें कि 26 आना चाहिए, 21 में कितना गुना करें कि 26 आना चाहिए, तो इक्कीस छक छब्बीस से जानते हैं, तो यहाँ 6 लिखेंगे तो सात छक्का बयालीस और बयालीस तिया एक सौ छब्बीस। कोई दिक्कत नहीं, तीनों के सिर्फ गुना करना है तो तीनों के यहाँ भी हम लोग गुना कर देंगे, कोई दिक्कत नहीं। तो आज के लिए इतना ही, और इतना ही क्या 50 क्वेश्चन हो गई, 50 क्वेश्चन क्या चीज हो गई। तो आप लोग भी जो है डिमोटिवेट कर दिए हैं, वीडियो पर जो है सब्सक्राइब रुकी हुई है, लाइक रुकी हुई है, व्यूज कम जा रहा है, तो चैनल को आप लोग शेयर नहीं कर रहे हैं, आगे वीडियो लाने की इच्छा नहीं कर रहा है। तो आप देखिए आगे कीजिएगा तो क्लास चलेगी, अन्यथा स्टॉप कर दी जाएगी। धन्यवाद।